हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का। आशा करती हूं आप सभी लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। जैसा कि आपके स्क्रीन पे दिया हुआ है NCERT class 9 science, ठीक है। इससे पहले जो है कि मैं एक मैथमेटिक्स का Syllabus Overview डाला था class 9 का है, ठीक है। वो भी कौन से बुक का, जो न्यू बुक चल रही है आप सभी का 2023 से लेकर 2024 वाली जो लेटेस्ट पैटर्न की जो बुक है, उस बुक का मैं जो Syllabus Overview डाला था, जिसमें 12 चैप्टर आने वाले थे, मतलब 12 चैप्टर आने वाले थे। इससे पहले वाला जो 22, 23 मतलब 2022 और 2023 का जो पैटर्न था उसमें थोड़े चैप्टर ज़्यादा थे और इसमें क्या हो गया, थोड़े से कम कर दिए गए हैं, ठीक है। हालांकि अगर आपको कोई दिक्कत होगी तो मैं उस चैप्टर को ही पढ़ा दूंगा मैथमेटिक्स में। और इस साइंस में जो है कि इस जो ओवरव्यू है, जो ओवरऑल जो Syllabus का ओवरव्यू है कि हम लोग देखा जाए कि क्या-क्या Syllabus है हमारे 2023 से लेकर 2024 के पैटर्न में, एग्जाम पैटर्न में जो नई वाली बुक उसमें क्या-क्या आएगा और कौन-कौन से सब्जेक्ट जो है, अ, मतलब, अ, मतलब साइंस में कौन-कौन से चैप्टर सब्जेक्ट वाइज है, वो सारी चीज़ें हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है, समझेंगे। और आज जो ये जो वीडियो है ये Syllabus Overview पे है, ठीक है। और मैथ और साइंस class 9 और क्लास 10th जो भी बच्चे हैं जुड़े मुझसे और उसका फ़ायदा उठाएं, क्योंकि मैं सारे के सारे क्वेश्चन, अ, मैथमेटिक्स के लगवाऊंगा और साथ ही साथ साइंस के जो भी इंटेक्स क्वेश्चन है और साथ ही साथ जो एक्सरसाइज के क्वेश्चन है वो सब मैं हैंड रिटन के फॉर्म में, अ, उसको समझाते हुए, उस क्वेश्चन का मतलब समझाते हुए मैं पूरा वीडियो आप लोग के लिए मैं अपलोड करूंगा। अगर आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करते रहिएगा, सभी को शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए जो हमारे CBSE न्यू बुक का पैटर्न, उसमें हमारे पास 12 चैप्टर हैं साइंस में, ठीक है। अब जैसे पहला चैप्टर हमारे पास क्या है, मैटर इन आवर सराउंडिंग, और ये हमारा किसका है, ये केमिस्ट्री का है, ठीक है। ये किसका है, ये हमारा चैप्टर केमिस्ट्री का। पहला चैप्टर हमारा केमिस्ट्री है। दूसरा आप देख सकते हैं थोड़ा सा इसको हम, तो दूसरा हमारा, अ, जो वो भी केमिस्ट्री है। देखते हैं क्या है, is matter around us pure, हमारे आसपास के जो मैटर हैं क्या वो प्योर हैं, उसके बारे में पढ़ेंगे। ये भी क्या है, केमिस्ट्री है। उसके बाद जो तीसरा है ये भी हमारा क्या है, केमिस्ट्री में ही है, ठीक है। साइंस में क्या क्या होता है, फिजिक्स केमिस्ट्री, फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी होता है। तो फिजिक्स केमिस्ट्री में ये तीन, पहला दूसरा तीसरा जो है केमिस्ट्री में आता है। और चौथा भी अगर आप लोग देखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ एटम्स, ये भी क्या आएगा, ये भी हमारा केमिस्ट्री में आएगा, ठीक है। ये चार चैप्टर हमारे केमिस्ट्री में आ रहे हैं। उसके बाद जो पांचवा चैप्टर है वो देखिए, the fundamental unit of life, ये क्या हमारा, ये बायोलॉजी है, क्या है, ये बायोलॉजी में है, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे टिश्यू, तो ये भी हमारा किस में है, बायो में है, किस में है, बायो में ही आएगा छठा चैप्टर भी। और आप सातवां देखेंगे तो ये हमारा आ जाएगा फिजिक्स में। सातवां किस में आ जाएगा, मोशन हमारा किस में, फिजिक्स में है, ध्यान दीजिएगा।
तो मोशन हमारा फिजिक्स में। उसके बाद आगे देखेंगे चैप्टर एट जो हमारा है वो क्या है, force and laws of motion क्या है, ये भी हमारा किस में है, फिजिक्स में भी है, ठीक है, फिजिक्स में ही है। आप सभी लोग इसको ज़रूर से नोट कर लीजिएगा, क्यों? क्योंकि इसको नोट करने से आपको एक क्रिस्टल क्लियर आपको बनेगा कि हाँ हमको ये चीज़ें फिजिक्स में पढ़ना है और ये ये चीज़ें हमको किस में पढ़ना है, बायोलॉजी में पढ़ना है और ये चैप्टर हमको केमिस्ट्री में पढ़ना है, ठीक है। एक बार मैं रिवाइज जरूर कराऊंगा, पहले आपको इसको मैं समझा देता हूँ, ठीक है। उसके बाद जो नाइन है ये भी ग्रेविटेशन किस में पढ़ाया जाता है, ये भी फिजिक्स में ही पढ़ाया जाता है, ठीक है। वर्क एंड एनर्जी जो चैप्टर नंबर टेन हमारा आप लोग देखेंगे तो ये क्या है, वर्क एंड एनर्जी है। तो वर्क एंड एनर्जी कहाँ पढ़ाया जाता है, ये भी फिजिक्स में होता है, ध्यान दीजिएगा, ये भी फिजिक्स में बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो हमारे पास ये साउंड है, साउंड भी किस में आता है, ये भी हमारा फिजिक्स में ही आता है, ठीक है। तो आप सभी को क्रिस्टल क्लियर होगा कि हमारे पास फिजिक्स के कितने चैप्टर हो गए, पाँच चैप्टर हो गए, फाइव चैप्टर हो गए, ठीक है। और ये छठवां इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज, ठीक है, ये हमारा आ जाएगा बायोलॉजी में, ठीक है। ये हमारा फूड रिसोर्सेज की बात हो रही थी, हमारा किस में आ जाएगा, बायो में आ जाएगा, ठीक है। आप सभी को इतनी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो हमको पढ़ना क्या है, ध्यान दीजिएगा, मैं आपको यहाँ पर फिर से एक बार रिवाइज इसको दिखाता हूँ। देखिए जो पहला चैप्टर था वो भी केमिस्ट्री में था, दूसरा चैप्टर भी केमिस्ट्री में था, तीसरा चैप्टर भी हमारा केमिस्ट्री में था और चौथा चैप्टर भी हमारा केमिस्ट्री में था। इसका मतलब ओवरऑल हमको केमिस्ट्री में कितने चैप्टर पढ़ने हैं, चार चैप्टर आपको पढ़ने हैं, ठीक है, NCERT बेस्ड पे, ठीक है। उसके बाद तो इन सभी के में जो इंटेक्स्ट क्वेश्चन होते हैं, इंटेक्स्ट क्वेश्चन अंदर होते हैं, मतलब उसके अंदर आप देखेंगे एक्सरसाइज जब हम लोग पढ़ते हैं, जब बुक पढ़ते हैं तो उसके अंदर इंटेक्स्ट क्वेश्चन होते हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन होते हैं और बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होते हैं। सारे के सारे क्वेश्चन मैं आपको समझाऊंगा बहुत ही अच्छे तरीके से। उसके बाद देखिए फोर्थ चैप्टर तक हम लोग का केमिस्ट्री में आएगा। फिर उसके बाद तीन चैप्टर जो थ्री चैप्टर हैं, fundamental unit of life biology में आ रहा है और टिश्यू आ रहा है, ठीक है। उसके साथ ही साथ आप ये देखेंगे कि हमारे पास एक और है improvement in feed, improvement in food resources से बायो में आ रहा है, मतलब थ्री चैप्टर हमारे पास बायो में आ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो फिजिक्स में कितने आ रहे हैं, फिजिक्स में हमारे पास फाइव है, ठीक है। पहला मोशन है, उसके बाद force and laws of motion है, उसके बाद हमारे पास ग्रेविटेशन है, उसके बाद work power, work and energy, उसके बाद साउंड है, ठीक है। तो हमारे पास फाइव चैप्टर किस में आ रहे हैं, फिजिक्स में आ रहे हैं, फाइव चैप्टर फिजिक्स में आ रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को, ये चीज़ आप एकदम क्रिस्टल क्लियर आपको हो गया होगा कि फोर चैप्टर केमिस्ट्री में आ रहे हैं, फाइव चैप्टर फिजिक्स में आ रहे हैं और थ्री चैप्टर किस में आ रहे हैं, बायोलॉजी में आ रहे हैं। तो फाइव और थ्री एट हो जाएगा और एट में फोर जोड़ेंगे तो ट्वेल्व। ओवरऑल आपको पढ़ना कितना है, ट्वेल्व चैप्टर आपको पढ़ना है NCERT class 9 पर, ठीक है। और इसके सारे NCERT के जो भी इंटेक्स क्वेश्चन होंगे, जो कि CBSE न्यू बुक होगी उसका दो हज़ार तेईस से दो हज़ार चौबीस तक के उस सारे बुक का जो इंटेक्स क्वेश्चन होगा, इंटेक्स क्वेश्चन के बाद जो एक्सरसाइज का क्वेश्चन होगा उन सभी को मैं स्टेप वाइज स्टेप वाइज आपको कराऊंगा और आपको अच्छे समझ में आएगा। और किसी प्रकार की अगर आपको कोई दिक्कत होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा।
और इसी तरीके से आप मुझे सपोर्ट करिए ताकि मैं आप सभी के लिए और अच्छे अच्छे कंटेंट लाता रहूँ। और अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छे लगे तो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक छोटा सा कमेंट जो कि आपको अच्छा लगे मेरी मेहनत, तो एक अच्छा कमेंट करेंगे तो मुझे एक उससे मोटिवेशन मिलेगा और मैं उसके लिए और आगे मेहनत करता रहूँगा, ठीक है। तो इसी बातों के साथ ये वीडियो को समाप्त करता हूँ। अगर आपको समझ में आया हो कि Syllabus Overview क्या है NCERT class 9 का, तो उसको और भी लोगों को शेयर करिए जो आपका फ्रेंड है। मैं थोड़ा सा स्टार्ट लेट कर रहा हूँ, लेकिन मैं इसको बहुत ही जल्दी सारी चीज़ें ख़त्म कर दूंगा ताकि आपको इसकी बहुत ही हेल्प मिल सके, ठीक है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you so much.